जी हाँ दोस्तों, मैं कुमार और आप देख रहे हैं अरुण क्रिएशन। आज आपके लिए मैं बहुत ही स्पेशल प्रोडक्ट लेके आया हूँ। अगर आप एक प्रोफेशनल वीडियोग्राफर हैं, सिनेमेटोग्राफर हैं, तो ये स्क्रीन आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। ये तो ये है VILTROX की DC 550 Pro model है, जिसको यूज़ करके आप जो है डिस्प्ले कैमरे का इस स्क्रीन के ऊपर ले सकते हैं और बहुत सारे इसके अंदर जो फीचर आपको मिलते हैं। इसके अंदर बहुत सारे ढेरों ढेर फीचर्स हैं दोस्तों। तो इसके अंदर दोस्तों अनलिमिटेड फीचर्स हैं, मैं आपको बताऊंगा नहीं, लेकिन आपको मैं करके दिखाऊंगा कौन कौन से फीचर्स आप क्या क्या कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले करते हैं इसको अनबॉक्स। तो इसको करते हैं अनबॉक्स और यहाँ पे जो है हमें मिलता है ये बॉक्स। अगर आप जो इसको कैरी करना चाहते हैं तो बहुत ही ईजिली जो है इसको जो है कैरी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मिलता है हमें ये बॉक्स, तो इसको आप बहुत ही ईजिली बैग में डाल के कहीं पे भी जो है आप कैरी कर सकते हैं। केस जो है बहुत ही हार्ड है, स्क्रीन के ऊपर कोई भी जो है प्रेशर नहीं आएगा। तो यहाँ पे जो है ये आ गया जी हमारे पास स्क्रीन, और ये देखिए बहुत ही प्यारा जो है स्क्रीन है ये। बहुत सारे फीचर्स हैं, इसको हम प्रैक्टिकली समझेंगे ये फीचर जो है कैसे काम करते हैं। बहुत सारे बटन दिए गए हैं और इसमें जो है इसको होल्ड करने के लिए अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं tripod के ऊपर, स्टैंड के ऊपर और ऑन कैमरा अगर ये है, अगर आप इसको जो है ऑन कैमरा जो है यूज़ करना चाहते हैं तो ये अटैचमेंट जो है कैमरे के ऊपर लगा के जो है डायरेक्टली जो आप स्क्रीन को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हैं बहुत सारे केबल्स, अलग अलग कैमरा के लिए अलग अलग तरह की HDMI जो है दी हुई है। तो यहाँ पे आपको मिलती है एक सी टाइप केबल। तो यहाँ पे आपको अलग अलग कैमरास के लिए अलग अलग जो है HDMI के जो मॉडल दिए गए हैं, एक इसके साथ जो है सी टाइप जो है केबल भी है। तो आइए प्रैक्टिकली समझते हैं कि इसको कैमरा के ऊपर हम जो है कैसे होल्ड करेंगे और इस अटैचमेंट को हम कैसे यूज़ करेंगे। आइए दोस्तों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि इसको कैमरा के ऊपर इंस्टॉल कैसे करना है। ये जो अटैचमेंट है यहाँ पे जो स्क्रू जो है आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो ये अटैचमेंट है मैंने जो स्क्रीन के ऊपर जो है लगा दी है। अब जो है आपको बहुत ही ईजिली जो क्लम्प जो दिया गया है इस क्लम्प को यूज़ करके जो है यहाँ पे इसको जो है आपको लगा देना है। तो ये देखिए दोस्तों बहुत ही इजीली जो है हमने इसको जो है प्लेस कर दिया है। और यहाँ पे आ गई जी एनपीएफ बैटरी जो आपको इस सेटअप के साथ नहीं मिलती है और आपको ये अलग से बाई करनी पड़ेगी। बहुत ही इजी सेटअप है इसका लगाना, दो पिन है जस्ट आप लगा सकते हैं। ये आ गया इसका HDMI cable की जो है आउटपुट आपको यहाँ पे इन के ऊपर लगाना है। दोस्तों ये सारा सेटअप लग चुका है, बहुत ही ईजी है इसको लगाना। तो ये है मेरे पास HDMI और इसका ये इनपुट है और उसके साथ ये मेरे पास बैटरी आ गई और इसके बाद जो मैंने इसको जो है स्क्रीन के ऊपर लगा दिया है इस क्लम को यूज़ करके। तो ये देखिए आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि इसका जो है प्रीव्यू आना शुरू हो चुका है। हर एक फीचर जो है स्क्रीन के अंदर है, मैं हर एक फीचर को जो आपको एलेबोरेट करूंगा कि कैसे आपको इन फीचर्स को जो है यूज़ करना है। तो इजिली जो है आपको प्रीव्यू डायरेक्टली स्क्रीन के ऊपर चाहिए। बहुत सारे बटन यहाँ पे जो दिए गए हैं वो हर एक चीज़ जो आप यूज़ करना चाहते हैं प्रोफेशनली रिकॉर्ड करने के लिए वो हर एक चीज़ जो चीज़ है यहाँ पे जो है डाली गई है। ये जो है स्क्रीन आप डायरेक्टली जो है कैमरा के ऊपर भी लगा सकते हैं। जो अटैचमेंट जो आती है इसके साथ एनपी बैटरी और ये आ गया इसका HDMI cable. तो अगर आप इस स्क्रीन को वर्टिकल पोजीशन में लगाना चाहते हैं, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में लगाना चाहते हैं, दोनों अटैचमेंट यहाँ पे दी गई हैं। यहाँ पे जो है स्क्रू दिया गया है, यहाँ पे जो है थ्रेड्स दिए गए हैं। तो इसको यूज करके जो आप स्क्रीन को वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल भी जो है लगा सकते हैं। तो आइए समझते हैं इसके बहुत सारे फीचर्स। तो आइए दोस्तों अब इसके बारे में जो है थोड़ी जानकारी इकट्ठी करते हैं।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इसका मिलता है कवर। तो पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि इसको जो है कवर को आपको लगा के शूट करना है या उतार के शूट करना है। बेसिकली जो कवर दिया गया है वो उसका रीज़न ये होता है कि जब हम धूप में या लाइट में आउटडोर में शूट करते हैं तो अगर हम इसको उतार के शूट करेंगे तो प्रॉपरली आपको डिस्प्ले के ऊपर जो है व्यू नहीं दिखाई देगा। अगर आप प्रॉपरली व्यू देखना चाहते हैं, चाहे वीडियो का या कोई भी फंक्शन इसके अंदर जो चेक करना चाहते हैं, तो ये रिकमेंडेड है कि आपको इस कवर को जो है लगा के ही रखना है आउटडोर शूट के दौरान। इंडोर शूट में भी आप लगा सकते हैं, आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। अगर लाइट एम्बियंस लाइट बहुत ज़्यादा है तो इस कवर को मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको इस कवर को लगा के ही जो है शूट करो। तो दोस्तों यहाँ पे जो है बहुत सारे बटन हैं, इनका मतलब हम समझते हैं कि करके। तो सबसे पहले मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा कि आपको यहाँ पे ये जो कवर है इसको लगा के शूट करना है या इसके बगैर शूट करना है। तो ये कवर को आप जो है निकाल भी सकते हैं, इसको निकालना बहुत ईजी है। तो ये देखिए, तो कवर को मैंने निकाल दिया अभी। तो यहाँ पे जो है ऑन ऑफ का बटन दिया गया है, यहाँ पे आप इसको जो है ऑन ऑफ जो है डायरेक्टली यहीं से कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है एनपी बैटरी को मैंने प्लेस कर दिया है, इसको प्लेस करना बहुत आसान है। और यहाँ पे जो है अभी स्क्रीन ऑन हो चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, स्क्रीन ऑन हो चुका है। और यहाँ पे देखिए आपको मिलते हैं बहुत सारे function F one, F two, F three. और यहाँ पे आप एस डी कार्ड भी डाल के जो है कोई भी लट को इंस्टॉल करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको मिलता है डायरेक्टली, अगर आप बैटरी नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इसको आपको पावर देनी है, डीसी पावर दे सकते हैं आपको। पाँच वोल्ट का सी टाइप के साथ है और बारह वोल्ट का आपका डीसी के साथ है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा नोब दिया गया है, अगर आपको फीचर्स के अंदर एक्सप्लोर करना है तो इस बटन को यूज़ कर सकते हैं। इवन जो है आप यहाँ पे जो है एच डी एम आई इन लगा सकते हैं। अगर आप इस स्क्रीन को as a single viewer use करना चाहते हैं एच डी एम आई इन, अगर आप इसको फर्दर शेयर करना चाहते हैं एच डी एम आउट भी जो है यहाँ पे लग सकता है। और यहाँ पे इसका रहा नोब, जिसके थ्रू आप इसको डायरेक्टली जो है कैमरा के ऊपर या tripod के ऊपर लगा सकते हैं। अगर आप ऑडियो को भी जो है साथ साथ सुनना चाहते हैं शूट करते वक्त तो आप जो है ऑडियो का जैक भी यहाँ पे जो है दिया गया है। तो आइए समझते हैं इनके जो है बहुत सारे इंटरनल फीचर्स। तो जी हाँ दोस्तों, अब जो है सेम कैमरा जो है आप जो देख रहे हैं उसी की जो मैंने एच डी एम आई जो है इन जो है यहाँ पे जो है लगाई हुई है, यहाँ पे एच डी एम आई इन। और अगर आप फर्दर इसको जो है और स्क्रीन के साथ जो है डिवाइड करना चाहते हैं वो भी जो आप ईजिली कर सकते हैं। तो यहाँ पे एच डी एम आई इन और आउट का ऑप्शन भी इसके अंदर आपको जो है मिल जाता है। तो यहाँ पे जो है बटन दिए गए हैं function one, function two, function three के। और सबसे पहले मैं एफ वन को प्रेस करूंगा। यहाँ पे एफ वन को जैसे आप प्रेस करेंगे यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स आ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इस वेव फॉर्म की। तो वेव फॉर्म को देख के जो है आप एक्सपोजर सेट करना होता है। अभी जो एक्सपोजर आप देख सकते हैं इस वेव फॉर्म के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको मिल जाता है ये वाला वेक्टर स्कोप, और यहाँ पे जो मिलते हैं आपको दो हिस्टोग्राम मिलते हैं, और साथ में जो आपको मिलता है यहाँ पे ऑडियो का लेवल भी यहाँ पे मिल जाता है। आप साथ के साथ ऑडियो को जो है हेडफोन के साथ चेक भी कर सकते हैं ऑडियो का लेवल। और यहाँ पे हर एक जो है फीचर जो है स्क्रीन के ऊपर जो होना चाहिए वो दिया गया है, एक्सपोजर को एडजस्ट करने के लिए, कलर को एडजस्ट करने के लिए और ऑडियो को एडजस्ट करने के लिए। और यहाँ पे अब जो मैंने है यहाँ पे एफ वन जो मैंने दोबारा प्रेस करा, अगर आप एफ वन को दोबारा प्रेस करेंगे तो यहाँ से जो है वेवफॉर्म वगैरह जो और फीचर आ रहे थे उनको ये हटा देगा, तो फुल स्क्रीन जो आपको मिलती है यहाँ पे। और दोबारा इसको अगर प्रेस करेंगे तो ये देखिए सारे फीचर दोबारा आ जाएंगे।
तो सेकंड यहाँ पे F2 का बटन है, मैंने F2 का जो है बटन प्रेस करा यहाँ से F2 के बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इसको बोलते हैं फॉल्स कलर। अगर आप प्रॉपर वीडियो के अंदर एक्सपोजर को एडजस्ट करना चाहते हैं तो डायरेक्टली जो है यहाँ फॉल्स कलर को यूज़ करके जो एक्सपोजर का लेवल भी एडजस्ट जो है किया जा सकता है। इसके साथ अगर आपने फॉल्स कलर ऑन किया हुआ है तो फंक्शन वन में जाके इसको मैं प्रेस करता हूँ। फंक्शन वन में आपको क्या मिल जाता है, यहाँ पे सारे जो है टूल्स मिल जाते हैं, जैसे वेव फॉर्म आ गया, वेक्टरस्कोप आ गया, हिस्टोग्राम आ गया, और साथ में आपको अगर फंक्शन टू दबा देते हैं तो यहाँ पे आपको फॉल्स कलर का फंक्शन भी जो है मिल जाता है। तो मैं ये वाला फंक्शन अभी बंद कर देता हूँ और यहाँ पे तीसरा फंक्शन आ गया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्लिक करा मैंने, करा पे टैप करा, यहाँ पे टैप करके आपको ऊपर अगर चेक कर चाहिए यहाँ पे चार तरह के आइकन मिले। आइकन तो मैं स्क्रीन को फुल कर लेता हूँ पहले तो और यहाँ पे ये मैंने लगा दिया। और यहाँ पे देखिए, यहाँ आपको चार तरह के आइकन जो मिलते हैं। जो पहला जो आइकन है यहाँ पे आ गया, आगे फॉर्म से रिलेटेड या फिर वेक्टर, फिर वेक्टर, वो सारी चीज़ें आप जो है नीचे में कर सकते हैं। ये जो है नोब है, इसको यूज़ करके आप जो है फंक्शन जो है के अंदर टोगल कर सकते हैं। ऐसे जो फंक्शन जो अंदर और फंक्शन के अंदर जाना चाहते हैं, चाहते अगर आप स्क्रीन को टच करना चाहते हैं, टच चाहते हैं के भी हो जाएगा। अगर आप इसको को रोटेट करेंगे तो यही तो जो है हर एक फंक्शन के अंदर आप जो है मूव हो सकते हो। तो पहला आपको फंक्शन यहाँ पे मिलता है वॉल्यूम बार। वॉल्यूम बार के ऊपर क्लिक करके आपको उसको ऑन करना होगा। तो ये देखिए आप इसको ऑन कर सकते हैं। अगेन आगे हिस्टोग्राम, उसको ऑन करना है तो आप हिस्टोग्राम को ऑन कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए फिर आ गया वेक्टरस्कोप, इसको भी ऑन कर सकते हैं। आर जी बी परेड आ गया यहाँ पे। तो आर जी बी परेड आपको कलरफुल चाहिए या why you we वाला चाहिए तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो है फुल वेव फॉर्म भी आप जो है चेक कर सकते हैं। इसको ऑन करेंगे, देखिए फुल वेव फॉर्म। और अगर आपने इसके अंदर लट भी डाले हुए हैं तो लट जो है यहाँ पे ऑन कर देंगे हम लट्स को। और यहाँ पे जो है अभी तो यहाँ पे देखिए फंक्शन थ्री में दोबारा चले जाते हैं हम। यहाँ पे यूज़र लट आ गया। अगर आप लॉग में शूट कर रहे हैं तो आप देखना चाहते हैं लट का रिजल्ट कैसा आ रहा है, तो लट जो है आप यहाँ पे जो एसडी कार्ड है उसके थ्रू जो है आप इंस्टॉल यहाँ पे जो है कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। यहाँ पे फ़िलहाल मैं इसको एस लॉग थ्री के ऊपर मैं रखता हूँ तो यहाँ पे आपको जो है अभी मैं जो शूट कर रहा हूँ लॉग वीडियो शूट कर रहा हूँ और उसके साथ देखिए जो रिजल्ट आ रहा है प्रॉपर जो है हमें यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट जो है स्क्रीन के ऊपर मिल रहा है, चाहे वो एस लॉग हो, वी लॉग हो या एफ लॉग हो। यहाँ पे एफ थ्री को मैंने दोबारा प्रेस करा, यहाँ पे और भी फंक्शन यहाँ पे जो आपको मिलते हैं यहाँ पे ये देखिए। तो यहाँ पे जो पहला फंक्शन आ गया जी, यहाँ पे अगर आपको कुकिंग ऑन करनी है, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो है जो है कहाँ पे है। तो ये पिकिंग जो है आपको कैसे लगानी है, कौन से कौन की लगानी है, तो ईजिली जो है आप पिक ऑन ऑफ जो है कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। सेकंड आ गया मेरे पास पास जो है फॉल्स कलर, फिर मेरे पास ज़ेबरा, ज़ेबरा भी इसके अंदर है।
तो ये देखिए ज़ेबरा का लेवल का को एडजस्ट करना वो कर सकते हैं। यहाँ पे हर एक चैनल के अंदर जाके आप जो है चेक करना चाहते हैं कि हर एक चैनल के अंदर क्या आपको रिजल्ट मिल रहा है, ग्रे हो चाहे रेड हो चाहे ग्रीन ब्लू, कोई भी चैनल हो उसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आ गया जी हमारे पास सैम्पलिंग का ऑप्शन आ गया, फिर सैम्पलिंग कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ पे ओवर स्कैन आ गया, अंडर स्कैन आ गया। तो हर तरह का जो फंक्शन है वीडियो शूट करने के लिए, सिनेमेटोग्राफी करने के लिए, सारे फंक्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। और यहाँ पे जो है तीसरा ऑप्शन हमारे पास आ गया जी, जो आप जो है स्क्रीन की रेजोल्यूशन सेट करना चाहते हैं, बॉर्डर सेट करना चाहते हैं, फ्रेमिंग के लिए कंपोजिशन बनाना चाहते हैं, उनके रिलेटेड जो है सारे जो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो पहले यहाँ पे रेशो में जाते हैं, रेशो में देखिए जो भी रेशो के अंदर आप जो है शूट करना चाहते हैं हर एक रेशो यहाँ पे मेंशन करा गया है। यहाँ पे फिर आ गया फ्रेमिंग का ऑप्शन, फ्रेमिंग को ऑन करा मैंने, ये देखिए फ्रेमिंग को ऑन करके तो यहाँ पे जो है डायगोनल लाइन और वर्टिकल लाइन आपको जो मिल रहे हैं इसको ऑफ कर देते हैं फ़िलहाल। यहाँ पे अगर आपको जूम करके चेक करना चाहते हैं तो ये देखिए जूम भी कर सकते हैं इसको आप यहाँ से। अगर आप यहाँ पे जो है चौथे ऑप्शन में जाते हैं, चौथे ऑप्शन के अंदर जाके आप जो है स्क्रीन की ब्राइटनेस का लेवल कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना है या कम करना है, सैचुरेशन का लेवल कम करना है या बढ़ाना है, ह्यू आ गया फिर हमारे पास। तो हर तरह की जो है चीज़ आप जो है यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, शार्पनेस का लेवल और बैकलाइट, कलर टेम्परेचर। तो ये देखिए सारे जो है फंक्शन आपको इसके अंदर जो मिल जाते हैं। फ़िलहाल मैं इन फंक्शन को फ़िलहाल बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो है सारे फंक्शन अगर आप बहुत ही प्रोफेशनली शूट करना चाहते हो, हर तरह का फंक्शन आपको जो है यहाँ पे जो है मिल जाता है। और जो इसकी स्क्रीन के रेजोल्यूशन की बात करें वो है 1920 और 1080 का रेजोल्यूशन आपको यहाँ पे मिलता है। तो देखा दोस्तों आपको स्क्रीन के अंदर कितने सारे अच्छे फीचर्स मिलते हैं, चाहे वो लाइट के रिलेटेड हो, वेवफॉर्म के रिलेटेड हो या फिर रेजोल्यूशन के रिलेटेड हो, हर तरह के फीचर आपको इस स्क्रीन के अंदर मिलता है। अगर आप स्क्रीन को बाई करना चाहते हैं तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके इसको बाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.